Hello guys welcome to another video अभी मैं स्विगी से कुछ मंगवाई थी, आपको दिखाऊँगी क्या। और हर बार जब भी कुछ मंगवाती हूँ पेनी बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट के साथ आती है कि उसके लिए कुछ आया कि नहीं। पर हर बार ही हमारे घर के सामान आते हैं, नहीं तो कपड़े आते हैं तो वो डिसअपॉइंट होती है। इसीलिए आज मैंने पेनी के लिए कुछ मंगवाया और वो है उसकी कुकीज़ पहले तो उसको समझ नहीं आ रहा था कि उसके लिए है कि नहीं, पर the moment I open it she could smell it and she knew that वो उसके लिए है। फिर मैंने उसको एक दो खाने के लिए दिया और बाहर के जो भी ऐसे फ़ूड होते हैं ना, हम ज़्यादा नहीं मंगवाते हैं पेनी के लिए बिकॉज़ शुरू से ही उसको बाहर का खाना नहीं पसंद। इवन पेडिग्री भी नहीं पसंद करती है वो। हमारे पास बहुत सारे ऐसे पेडिग्री जो डॉक्टर भी रिकमेंड किए थे जब डाइजेशन का प्रॉब्लम हो रहा था। बस वो दो दिन खाती है, फिर तीसरे दिन से नहीं खाती। और वो कितने सारे चीज़ें हमारे वेस्ट हुए हैं। बिस्किट जो भी आप देख रहे हो ना, ये भी वो दो तीन दिन ही खाएगी, उसके बाद फिर खाने को नहीं मांगेगी। उसको घर का खाना ही सबसे ज़्यादा पसंद है। One of my colleague says कि जो पेट्स होते हैं, जो भी फैमिली ने उस पेट को अडॉप्ट करते हैं, वो पेट उनके तरह बनते हैं। मतलब उन लोगों के जो नेचर है वैसे ही सेम नेचर के होते हैं उनके पेट्स जो होते हैं। uh, मैं अभी वो थोड़ा थोड़ा बिलीव करने लगी because yes Penny is just like us हम लोग भी बाहर का खाना नहीं पसंद करते हैं। पेनी भी बहुत ज़्यादा फ्रेंडली और अडेप्टेबल है जस्ट लाइक अस कोई भी सिचुएशन में कोई भी जगह में वो एडजस्ट कर लेती है। और कुछ फ्लेवर्ड मिल्क और कोल्ड कॉफ़ी वगैरह भी मंगवाई थी क्योंकि गर्मी में ना कुछ ठंडा पीने का मन करता है और मैं थम्स अप वगैरह बिल्कुल नहीं पी सकती। uh, मुझे गले में इन्फेक्शन हो जाती है। थम्स अप पीने का बहुत ही गंदा आदत था मुझे। मुझे लिटरली क्रेविंग होती थी थम्स अप पीने के लिए और अभी भी जब मैं कोई पैसेंजर को भी सर्व करती हूँ ना, मुझे ऐसा मन करता है पीने का, पर मैं रेजिस्ट करती हूँ बिकॉज़ वो जो गले में इन्फेक्शन होती है, एक बार हो जाने से it take so much time to recover और आवाज़ बंद हो जाती है, फिर खाना नहीं खा पाती हूँ। तो अभी इसीलिए बिल्कुल बंद कर दिया मैंने। जो कोल्ड कॉफ़ी मिल्क शेक वगैरह भी मंगवाए ना, उसको भी मैं ठंडा नहीं पी सकती तो फ्रिज से निकालने के बाद मैं थोड़ी देर बाहर रख देती हूँ, फिर पीती हूँ। दोपहर को मोस्टली हम एक साथ खाना नहीं खा पाते हैं, क्योंकि वो जल्दी निकल जाते हैं कुछ ग्यारह बजे करीब और ग्यारह बजे is too early for me to eat rice तो पेनी और मैं एक बजे तक खाना खाते हैं। फिर पेनी के डैडी निकल गए थे और मैं पेनी को आपको देखकर स्माइल करने के लिए बोल रही थी, पर आज उसने स्माइल नहीं किया। दिन भर बैठकर फिर मैं एडिटिंग करी है, क्योंकि मैं back to back morning flights करी थी। मेरे पास बहुत सारे क्लिप्स जमे हुए थे जो मैं एडिट करने का टाइम नहीं मिल रहा था मुझे। और आज पूरा दिन बैठकर मैंने सारे जो भी पेंडिंग काम था वो कर लिया। शाम को फिर मैं नहाने के लिए चली गई थी, क्योंकि सुबह मेरी फिर से फ़्लाइट है। मैं जब भी फेस वॉश करती हूँ I follow this sixty seconds rule आपका स्किन अगर मेरे जैसे एक्सेसिवली ऑयली है तो आप भी ये रूल फॉलो कर सकते हैं। तो उसमें क्या होती है ना, आपके जो पोर्स है वो पूरा क्लियर हो जाती है और क्लॉग पोर्स की वजह से अगर आपको पिंपल आती है तो वो भी कम हो जाती है। पर अगर आपका स्किन ड्राई है या सेंसिटिव है तो आप इसको अवॉइड कीजिए। आप लोगों में से बहुत लोगों ने मुझे ओपन पोर्स के लिए पूछे थे। मेरे फेस में बहुत ही ज़्यादा विजिबल ओपन पोर्स थे because I have excessively oily skin. जो दो चीज़ मेरे स्किन में सबसे ज़्यादा काम करी है वो है niacinamide and snail mucin serum में मैं most of the time niacinamide serum he use करती हूँ क्योंकि उससे मुझे एक हेल्दी ग्लो मिलता है स्किन में। और जो Snail Mucin है वो मैं बस कॉसरेक्स का यूज़ किया। पहली बार मैं कॉसरेक्स का खरीदी थी, वो इतना ही अच्छा था, मैंने कभी इसको चेंज करने का सोचा नहीं। पर ये Snail Mucin जो है ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव है। अगर आपको ये अवॉइड करना है तो आप अवॉइड कर सकते हो। You just start with the niacinamide and see how it works. Niacinamide works wonder for open pores. मैं जो यूज़ करती हूँ उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी एंड Snail Mucin का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। जस्ट बी अवेयर दैट कि ये सारे जो लिंक्स मैं डालती हूँ ना, ये कोई एफिलिएट लिंक नहीं है, बस आपके कन्वीनियंस के लिए ताकि आप चेक कर सको। और ये भी ज़रूरी नहीं है कि आपको वो सेम प्रोडक्ट लेना पड़ेगा, आप बस एक आइडिया ले लो, चेक द कंपोजिशन, कितने कितने परसेंटेज है उसमें, और फिर जाके आप कोई भी प्रोडक्ट जो आपको लगे कि अच्छा है वो आप ले सकते हो। Also after cleansing I recommend to use a toner. Any toner will do, any decent toner you can use. यहाँ पे मैं यूज़ कर रही थी सेटाफिल का कंफर्ट क्रीम। मोस्टली मैं स्नेल वाला मॉइस्चराइजर यूज़ करती हूँ, पर अभी मैं फ्लाइट के लिए जाऊँगी, वो थोड़ा ज़्यादा स्टिकी होता है तो उसको मैं रात को लगाती हूँ। फ्लाइट से पहले मैं ये वाला मॉइस्चराइजर यूज़ करती हूँ, पर आपको ज़रूरी नहीं है कोई ऐसे दो मॉइस्चराइजर यूज़ करने की, आप कोई भी एक यूज़ कर सकते हो। शाम से लेके जो भी सारे क्लिप्स है वो मेरे पास नहीं है बिकॉज मैं बैठकर बस एडिटिंग कर रही थी। ये जो लैपटॉप है ये काफ़ी पुराना है, दस साल, तो इसमें एडिट करने में मुझे काफ़ी दिक्कत होती है। कभी कभी एक्सपोर्ट होने में इतना ज़्यादा टाइम लगती है और फिर थर्टी परसेंट या फोर्टी परसेंट होने के बाद अपने आप वो हट जाती है फिर, और लैपटॉप बंद हो जाता है, फिर से मुझे नए से एक्सपोर्ट करना पड़ता है। कल मैंने तीन बार ट्राई किया एक वीडियो एक्सपोर्ट करने की जो कि नहीं हुआ था, एंड अभी मैं सुबह फ्लाइट पे जाने से पहले उसको एक्सपोर्ट कर रही थी क्योंकि वापस आके मुझे ये वीडियो पोस्ट करना पड़ेगा, और अभी अगर मैं एक्सपोर्ट नहीं किया करीब आधा घंटा तो लेता ही है, आने के बाद अगर करूँगी तो फिर मुझे लेट हो जाएगी वीडियो पोस्ट करने के लिए। आप लोगों में से कुछ लोग मुझे ये भी पूछते हो कि कौन सी ऐप मैं यूज़ करती हूँ एडिटिंग के लिए, तो मैं यूज़ करती हूँ Wondershare Filmora 11, क्योंकि एडिटिंग में मैं बहुत एडवांस नहीं हूँ, मैंने कहीं से सीखी नहीं है, तो Wondershare Filmora मेरे लिए बहुत ही ईजी है। दूसरे जो भी ऐप्स है वो मैंने ट्राई किए हैं, पर मेरे लिए उसका जो इंटरफेस वगैरह है काफ़ी डिफिकल्ट लगी है और थोड़ा पेशेंस भी मुझे कम है क्योंकि ये सारे जो काम है ना इसमें मैं थोड़ी सी वीक हूँ, इसीलिए मैं प्रेफर करती हूँ सबसे ईजी जो है उसको यूज़ करने की। अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं बिगिनर्स के लिए Wondershare Filmora is a very good option. Just to let you know because I can see there are lot of creators जो मेरे चैनल में मेरे वीडियोस देखते हैं, तो आप लोग Wondershare Filmora से स्टार्ट कर सकते हो। इसकी एक महीने के जो सब्सक्रिप्शन है वो फ्री भी मिलती है, उसके बाद से आपको पे करनी होती है। और मुझे याद है मैं जब एडिटिंग नई नई सीख रही थी तब यूट्यूब से एक वीडियो था जो मुझे बहुत ही ज़्यादा हेल्प किया था इसमें। मैं वो वाला वीडियो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी, अगर आप इंटरेस्टेड हो सीखने के लिए तो आप वो वाला वीडियो फॉलो कर सकते हो। आप मुझे बोलते रहते हो कि ट्यूटोरियल बनाओ, वीडियो कैसे एडिटिंग करते हो उसका, but I believe I will not be the right person to make a tutorial when I myself struggle so much. So description में वो वाला वीडियो चेक करो, आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। आप में से बहुत लोग मुझे परफ्यूम कलेक्शन का वीडियो बनाने के लिए भी रिक्वेस्ट किए हैं। वो वीडियो मैं काफ़ी पहले बना सकती थी बिकॉज मेरे पास बहुत सारे परफ्यूम है, but at the same time आप लोग मेरे से इंस्पायर होते हो and I have my own flaws, तो मैं ना परफ्यूम के मामले में बहुत ज़्यादा एडिक्टिव हूँ और मैं नहीं चाहती मुझे देखकर आप इस चीज़ में इंस्पायर हो, इसीलिए अभी तक मैंने वो वीडियो नहीं बनाई। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि क्या आप अभी भी चाहते हो कि मैं वो वीडियो बनाऊँ तो आपके लिए मैं ज़रूर बनाऊँगी। पर मैं एक Disclaimer देना चाहूँगी यहीं पे कि आपको एक्चुअली में दो या तीन परफ्यूम की ज़रूरत है, एक ऐसे रेगुलर यूज़ के लिए और एक स्पेशल ओकेशन के लिए। I own so many of perfumes, मेरे खुद के एक्सपीरियंस से मैं आपको बता सकती हूँ कि you will end up using only two और थ्री ऑफ योर परफ्यूम्स, बाकी सारे आपके क्लोजेट में ऐसे ही पड़े रहेंगे। तो यस, मैं किसी को भी रेकमेंड नहीं करती कोई भी चीज़ ऐसे एक्सेसिव अमाउंट में खरीदने के लिए। मोस्टली जब मेरी सुबह की फ्लाइट होती है, मैं शाम को बैठकर सब कुछ एडिट करके वीडियो डाल के उसको स्केड्यूल कर देती हूँ। That's how you see my video goes around three o'clock और four o'clock at the afternoon. पर कल क्योंकि मेरी वीडियो एक्सपोर्ट नहीं हुई थी, इसीलिए आने के बाद मैं फ्रेश होके खाना खा के सबसे पहले वीडियो पोस्ट किया और वो वीडियो आप कल देखे हो। Thank you so much guys for showing so much love in that video. बहुत सारे एंगेजमेंट दिखाए हैं आप लोगों ने उस वीडियो में, बहुत स्वीट स्वीट कमेंट किए हैं, मैंने सारे कमेंट्स पढ़े हैं। Thank you so much to all of you. मैं बस बोलना चाहूँगी कि आप सबके लिए बहुत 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 ज़्यादा प्यार मेरी तरफ से। और मेरा लैपटॉप का जो प्रॉब्लम है उसको फिक्स करने का एक ही तरीका है, जो कि है एक नया लैपटॉप खरीदना, जो कि मैं अभी नहीं खरीदने वाली हूँ। यूट्यूब के लिए मेरा ऑलरेडी काफ़ी सारे इन्वेस्टमेंट्स हो चुके हैं कैमरे, लाइट्स एंड ये सब चीज़ों में, और ये एक वाइज डिसीजन नहीं होगा अभी लैपटॉप खरीदना because it comes really costly. तो इसमें मैं कुछ महीना और चलाऊंगी, उसके बाद मेरे बर्थडे के टाइम पर और नहीं तो दिवाली के टाइम पर जब अच्छा ऑफर चलती है उस समय मैं कोशिश करूंगी एक एडिटिंग फ्रेंडली लैपटॉप लेने का। मैं आपको भी ये रेकमेंड करूंगी कि आप मेरे जैसे गलती मत करना कि शुरू करने से पहले एक महंगा कैमरा खरीद लेना या बहुत सारे इक्विपमेंट खरीद लेना, बिकॉज आपको पता नहीं है कि ये कितना तक आपके लिए काम करेगा। तो जब तक यहाँ से आपको रिजल्ट मिलनी स्टार्ट नहीं हो जाती है तब तक आप अपने फ़ोन के ही मदद से वीडियो बना सकते हो। बस आपको अगर लाइट्स के प्रॉब्लम हो रहे हैं तो आप एक रिंग लाइट ले सकते हो जो कि बहुत ही अफोर्डेबल आती है, और आप फ़ोन यूज़ करके ही एडिटिंग कर सकते हो। पर अगर आप कैमरा खरीद लोगे तो आपको बहुत सारे एक्सटर्नल चीज़ों की ज़रूरत होगी। सबसे पहले ज़रूरत होगी आपको एक माइक की, देन आपको एक लैपटॉप चाहिए होगा, फिर आपको मेमोरी कार्ड चाहिए होगी, फिर आपको पेन ड्राइव, और the list is never ending. Phone के जो इनबिल्ट माइक होते हैं ना वो काफ़ी अच्छी होती है, पर कैमरा में जो इनबिल्ट माइक होती है वो बिल्कुल अच्छी नहीं होती है। तो हाँ, मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप पहले फ़ोन से ही स्टार्ट कीजिए। मैं देख सकती हूँ बहुत सारे क्रिएटर है और बहुत सारे लोग नया स्टार्ट करना चाहते हैं। मुझे बहुत सारी क्वेश्चन आती है इस चीज़ के बारे में, तो मैंने सोचा ये मैं आज इस वीडियो में मेंशन कर देती हूँ ताकि जो लोग नया चैनल स्टार्ट करना चाहते हैं वो लोग कर पाए। ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, अगर आपको कुछ नया करना है और आप इस चीज़ में इंटरेस्टेड हो आप ज़रूर कर सकते हो। बस आप ये मत सोचो कि आपको ये सारी इक्विपमेंट की ज़रूरत है तभी जाके आप शुरू कर सकते हो। शुरू तो आप फ़ोन से भी कर सकते हो। और अभी जा रहे हैं हम सोने के लिए। अभी दोपहर के कुछ ढाई बज रहे, ढाई या तीन बज रहे हैं। शाम को सात बजे तक सोने का प्लान है हमारा। पेनी को खाना खिला दिया, मैं भी खाना खा लिया। ये जो पर्दा आपको दिख रहा है ना, ये हम बनवाए थे किसी से। अमेज़न से आप कुछ दिन पहले देखे होंगे मेरे वो नाइट सूट वाले वीडियो में जो पर्दा दिखे थे ना आपको, वो मैं अमेज़न से मंगवाई थी। काफ़ी चीप थी वो, मैंने चार पीसेस मंगवाए थे, काफ़ी लंबे ऐसे सेवन फीट वाले। वो इतना थिक है, उससे ना नाइन्टी परसेंट ब्लैकआउट होती है। पर ये वाला जो पर्दा हम बनवाए थे, ये काफ़ी महंगे आए थे और इसमें बिल्कुल भी ब्लैकआउट नहीं होता है। आप देख सकते हो पूरा ऐसे लाइट जो है वो घर के अंदर आ रही है। तो हाँ मैं अभी रिग्रेट करती हूँ कि मुझे अमेज़न से खरीद लेना चाहिए था। दोपहर को सो जाने के बाद अचानक से बहुत ज़्यादा थंडरस्टॉर्म हो रही थी। मुझे समझ आ रहा था, पर मैं उठ नहीं पा रही थी। I was very tired Penny मुझे एक दो बार बुलाई, उसको नींद नहीं आ रहा था थोड़ी देर, फिर मेरे साथ सो गई थी। अभी मुझे कर्ड राइस खाने के लिए बुला रही थी। और ये ना कोलकाता में बहुत कॉमन है, जब भी ऐसे बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है थंडरस्टॉर्म होती है इस समय। और इसीलिए मैं जब भी सोती हूँ, सारे विंडोज़ सब कुछ बंद करके सोती हूँ। एक बार ऐसा हुआ था, मैं सब कुछ खोल के सो गई थी और इतना ज़्यादा बारिश हुई, सारा बारिश का पानी अंदर आ गया था। आज भी वैसा ही बारिश हुआ था थैंकफुली मैं सब कुछ बंद करके सोई थी। अभी मैं पेनी को खिलाऊंगी curd rice. Curd rice is Penny's favourite. दूध से बनी हुई सारी चीज़ें उसको बहुत ज़्यादा पसंद है, रसगुल्ला, सौंदेश, दूध भी बहुत ज़्यादा पसंद करती है, पर doctor said only curd we can give, बाकी सारी चीज़ हम नहीं दे सकते। मेरे जो भी सारे ऐसे क्यूट ड्रेसेस है वो मैं ऐसे घर पे ही पहन के रखती हूँ कभी कभी, क्योंकि मैं बाहर बहुत कम जाती हूँ, मैं घर पे रहना ज़्यादा पसंद करती हूँ। तो ये सारे ड्रेसेस जो मैं मिंत्रा से लेती हूँ वो मैं घर पे ही पहन के यूटिलाइज करती हूँ। एंड येस, ये सारे ड्रेसेस जो है ना ये काफ़ी अफोर्डेबल भी है। ये वाली मैं तीन सौ पचास रुपये में ली थी। इसका पैटर्न और प्रिंट जो है मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। इस सेम पैटर्न में मेरे पास और भी दो हैं, आप मेरे वो ड्रेस वाले वीडियो में देखे होंगे। अभी मौसम काफ़ी ठंडी हो गई थी और थोड़ा थोड़ा बारिश भी हो रही थी। पेनी को खाना खिलाने के बाद मैं और पेनी चाय बना के लेके बालकनी में चले गए थे। हम दोनों थोड़ी देर बैठे रहे वहाँ पे, थोड़ा थोड़ा बारिश भी हो रही थी, थोड़ा थोड़ा हवा भी चल रहा था, तो काफ़ी अच्छा लग रहा था। बालकनी हमारा छोटा है, पर हाँ हमें ऐसे बालकनी में बैठे रहना बहुत पसंद है, कभी कभी हम ऐसे बैठे होते हैं। इसी के साथ मैं इस vlog को यहीं पे ख़त्म करूंगी। आपके साथ मैं फिर से मिलूंगी नए vlog पर, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखना। Bye bye, take care.